फरवरी में कई राज्यों में स्कूल और कॉलेज फिर से खोल दिए गए हैं। पिछले 11 महीने से बंद पड़े स्कूल अब दोस्तों खुलने की कगार पे है। कोरोना वायरस महामारी के कारण देश भर के स्कूल मार्च के मध्य से ही लगभग बंद चलते हुए आ रहे थे, जबकि कई राज्यों में कक्षा नौवीं और बारहवीं की जो है वो चला दी गई। वहीं फरवरी में हायर सेकेंडरी एजुकेशन छात्रों को फिर से स्कूल खोलने और बुलाने की इजाजत भी दे दी गई। उत्तराखंड के कैबिनेट मंत्री मदन कौशिक ने शनिवार को बताया कि राज्य में छठी से बारहवीं तक की कक्षाओं के लिए स्कूल 8 फरवरी से खोल दिए जाएंगे। उन्होंने यह भी बताया कि मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल बैठक में यह फैसला लिया गया है कि इस फैसले में निजी और सरकारी स्कूल दोनों ही में पहले नवंबर 2020 से राज्य सरकार ने सिर्फ 10वीं और 12वीं के छात्रों को स्कूल में बुलाने की परमिशन दी थी। मार्च 2020 में कोविड 19 के कारण बंद होने से बाद पहली बार इतने व्यापक स्तर पर राज्य में स्कूली कक्षाएं जो हैं वो शुरू करने का फैसला लिया गया है। कौशिक जी ने यह भी बताया है कि आने जाने के लिए साइकिल खरीदने हेतु सभी वर्ग की छात्राओं को 2800 रुपए की धनराशि दी जाएगी। ये काफी बड़ी बात है दोस्तों। कई राज्यों में स्कूल और कॉलेजों को फिर से खोला जा रहा है। ऑफलाइन कक्षाएं छात्रों के लिए भी अनिवार्य जो है वो नहीं रहेंगी। ऐसा जरूरी नहीं है कि सबको स्कूल जाना है। अगर आपके अभिभावक नहीं चाहते, आप नहीं चाहते तो आप ऑनलाइन क्लासेस भी ले सकते हो। लगभग सभी राज्यों में बच्चों को स्कूल और कॉलेज में जाने के लिए अभिभावकों के लिए लिखित आवश्यकता जो एक परमिशन है वो लेनी बेहद महत्वपूर्ण होगी। हालांकि कई राज्यों में स्कूल और उच्च शिक्षण संस्थानों को 1 फरवरी से फिर से शुरू करने के लिए निर्धारित तिथि जो है वो आगे विलोचन की ओर अग्रसर हो गई है। छात्रों और शिक्षकों दोनों के लिए एक जटिल समस्या वाला दौर आ गया दोस्तों। स्टाफ रूम में, क्लासरूम में, शिक्षकों के बीच में और छात्रों के बीच में एक सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो बनाए रखना बेहद जरूरी है। साथ ही साथ फेस मास्क, सैनिटाइजर, बाद बाद हाथ धोना, ये सब भी ध्यान रखना बेहद जरूरी है। अगर बात करें और राज्यों में कब से स्कूल करेंगे और आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में आज से 1 फरवरी से कक्षा 1 से 5 तक की कक्षाएं जो हैं वो ऑफलाइन शुरू हो गई हैं। इसी बीच राज्य में कक्षा 6 से 12वीं तक के लिए स्कूल और कॉलेज जो है साल नवंबर में फिर से खोल दिए गए थे। आंध्र प्रदेश सरकार ने कक्षा 1 से 5 तक के स्कूलों को 1 फरवरी से खोलने की परमिशन दी है और आज से सोमवार से यहाँ पर स्कूल खुल गए हैं। अगर दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में भी आज 1 फरवरी से 9वीं से 11वीं तक के स्कूल जो है वो खुल गए हैं। डिप्लोमा, डिग्री कॉलेजेस जो भी है वो 1 फरवरी से सबके लिए खोल दिए गए। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में स्कूल पहले ही छात्रों के लिए खुल चुके थे। कक्षा 10वीं और 12वीं जा रहा था, अब नौवीं और ग्यारहवीं के लिए खोला गया है। अगर हिमाचल प्रदेश की बात करें दोस्तों तो राज्य में स्कूल और कॉलेजों को फिर से खोल दिया जाएगा। संसदीय मामलों के जो मंत्री हैं सुरेश भारद्वाज, उन्होंने कहा है कि शिक्षा संस्थानों को फिर से खोलने की घोषणा करते हुए हिमाचल प्रदेश के मैदानी इलाकों में स्कूल में कक्षा पांच से आठवीं और बारहवीं तक की जो कक्षाएं हैं वो आप ये मान के चलिए बारह तारीख से शुरू होंगी, बारह फरवरी से शुरू होंगी, जबकि पहाड़ी क्षेत्रों में पंद्रह फरवरी से शुरू करने की बात कही जा रही है। पॉलिटेक्निक और इंजीनियरिंग कॉलेज जो है वो आज से एक फरवरी से खोल दिए गए हैं। सरकारी कॉलेज जो है वो आठ फरवरी से खोल दिए जाएंगे। अगर कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक के प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा मंत्री जो सुरेश कुमार हैं, उन्होंने कहा है कि अट्ठाईस जनवरी की घोषणा कर दी थी कि कर्नाटक में भी स्कूल नौवीं दसवीं के बच्चों के लिए और प्री यूनिवर्सिटी कक्षाएं जो है वो आज एक फरवरी से खोल दी गई हैं। अगर जम्मू कश्मीर की बात करें दोस्तों तो जम्मू कश्मीर में भी फरवरी में जो स्कूल कॉलेज हैं उन्हें खोलने की कवायद शुरू कर दी गई है और आज एक फरवरी से दसवीं और बारहवीं की कक्षाएं जो हैं वो चालू हो गई है। कुछ जगह पे शीतकालीन अवकाश चल रहा है तो वहां शीतकालीन अवकाश जो पंद्रह तारीख को खत्म हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर कक्षाएं जो हैं वो चलाई जाएंगी। अगर हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में छठी से आठवीं तक के स्कूल जो है वो आज एक फरवरी से खोल दिए गए हैं। एक से पांचवीं तक की कक्षाओं के लिए अभी जो है पूर्णतः विचार नहीं किया गया है, कोई निर्णय आएगा वो मैं डेफिनेटली आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। आप लोगों की इस बारे में क्या राय है, क्या प्रतिक्रिया है, आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं, स्कूल खुलने की स्थिति को लेकर आप क्या सोच और विचार रखते हैं, ये मेरे साथ जरूर कमेंट सेक्शन में बताना। अगर दोस्तों बात करें गुजरात की तो गुजरात में भी नौवीं और ग्यारहवीं की जो कक्षाएं हैं वो एक फरवरी से खोल दी गई हैं और जो दसवीं बारहवीं है पहले से ही ग्यारह जनवरी से कक्षाएं चल रही हैं। एक से पांचवीं तक की कक्षाओं के ऊपर अभी गुजरात सरकार विमोचन कर रही है। अगर मेघालय की बात करें तो मेघालय में भी आज एक फरवरी से सभी उच्च शिक्षक संस्थान जो है वो खोल दिए गए हैं। अधिकांश स्कूलों में राज्य के शिक्षण जो प्रक्रिया है वो जारी हो जाएगी। तेलंगाना की बात करें तो नौ महीने बाद तेलंगाना में भी आज एक फरवरी से स्कूल खोल दिए गए हैं और पहली से पांचवी तक की कक्षाओं को पंद्रह फरवरी से खोलने की बात कही जा रही है। अगर उत्तर प्रदेश की बात करें दोस्तों तो उत्तर प्रदेश में भी ये कहा जा रहा है कि बीस फरवरी के आसपास से जो कक्षाएं हैं छोटे बच्चों की वो चालू हो जाएंगी। अब बात करते हैं पंजाब की, तो पंजाब में भी एक फरवरी से सभी सरकारी और सहायता प्राप्त और निजी स्कूल, प्राइमरी स्कूल की कक्षाएं खोल दी गई हैं। पंजाब के स्कूल में जो शिक्षा मंत्री हैं विजय इंदर, उन्होंने विभाग को इस तरीके से जानकारी दी और पूरे दिशा निर्देश जो है समझाए और कहा है कि इन दिशा निर्देशों का कड़ी तरीके से पालन किया जाएगा। पंजाब सरकार पहले से ही कक्षा तीन से बारहवीं तक की कक्षाएं जो है वो ऑफलाइन चालू करा चुका था। तो ये सभी महत्वपूर्ण राज्यों की अपडेट है। आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं, जहां की अपडेट आप जानना चाहते हैं? अगर आपके राज्य की अपडेट इस वीडियो में नहीं है तो अपने राज्य की स्थिति आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर छोड़ना और अपनी प्रतिक्रिया जो कि बेहद महत्वपूर्ण है कि स्कूल खुलने को लेकर क्या सोच रखते हैं, क्या ये सही समय आ गया है या फिर बच्चे कंफर्ट जोन में चले गए कि अरे यार इतना अब तो हो गए महीने घर में रहते रहते ऑनलाइन क्लासेस की आदत पड़ गई है, अब पढ़ाई ऐसे ही चलती रहे। पेरेंट्स के तौर पर आप क्या प्रतिक्रिया सोचते हैं कि वाकई में अब बच्चे ये टाइम आ गया है कि स्कूल जाना चाहिए क्योंकि बच्चों की पढ़ाई का बेहद नुकसान जो है वो हुआ है, स्पेशली बोर्ड क्लासेस में। तो जो भी आपकी प्रतिक्रिया है भर भर के अपनी सारी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, क्योंकि आप लोगों की ये प्रतिक्रियाएं आगे विभागीय अधिकारियों तक भी पहुंच जाती है, क्योंकि ये चैनल विभाग से जुड़ा हुआ है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करते चलना, साथ ही साथ अगर अभी तक आपने इस टीचिंग कम्युनिटी को सब्सक्राइब नहीं किया, इसका पार्ट नहीं बने, शिक्षा जगत की सभी बड़ी अपडेट्स, करियर काउंसलिंग से रिलेटेड वीडियोस आपको इस चैनल पे मिल जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल दबा देना, तभी मेरी सारी लेटेस्ट वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। Thank you so much friend, thank you so much for coming to my channel.